गाइस, मेरा नाम है दीप्तनु, आप सभी देख रहे हो आप ही के चैनल diptanushil को। दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे how to grow Facebook page. हाँ दोस्तों, आप में से बहुत सारे जनों का ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर दिन भर दिन facebook page का रीच जो है वो घटते जा रहा है, इसका क्या कारण है, क्या रीजन है, कैसे हम लोग हमारे रीच को फिर से वापस लाए। तो आज का ये वीडियो उन्हीं सारे क्रिएटर लोगों के लिए है जो लोग 2020 पे चाहते हैं कि अपना जो facebook page का ग्रोथ है उसको बढ़ाया जाए, उसका रीच को फिर से पटरी पे लाया जाए, ताकि ऑर्गेनिकली जो ग्रो पहले हो रहा था पेज वो फिर से हमारा होना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों बेसिकली दो तीन कारण है जिसके वजह से आप लोगों का रीच घट रहा है। एक तो है कि पॉलिसी एंड रूल्स रेगुलेशन के अगेंस्ट जाके काम करने के वजह से ये हो रहा है। उस केस पे आपको पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी के बारे में पूरा डिटेल पे नॉलेज होना चाहिए। और अभी जो मैंने नया सीरीज स्टार्ट किया है कि फेसबुक के न्यू टर्म्स क्या है, सर्विस जो अक्टूबर फर्स्ट से शुरू होने वाला है उसके ऊपर भी कंसंट्रेट करना है। उन पूरा सीरीज के वीडियोस को देखते रहना है ताकि आप भी आपके तरफ से पॉलिसी के बारे में अपडेट हो जाओ, ताकि आप लोग ऐसा मिस्टेक ना करो facebook page पे, जो कि रीच कम होने का एक कारण होता है। अगर उसको छोड़ा जाए, अगर आप लोग पॉलिसी को मान के काम कर रहे हो, जो पहले कर रहे थे वो अब कर रहे हो, मगर अब जो ट्रिक आप पहले इंप्लीमेंट करते थे अब नहीं हो रहा है, वो ट्रिक इंप्लीमेंट करने के बाद भी काम नहीं हो रहा है, तो उस केस पे आपको आपका स्ट्रेटेजी बदलना पड़ेगा। और इसके पीछे का मेन कारण है क्योंकि फेसबुक डेली काम कर रहा है फेसबुक प्लेटफॉर्म को बेहतर करने की, और उस काम पे, उस कोशिश पे वो लोग एल्गोरिदम को कीप चेंजिंग कर रहा है। कॉन्टिन्यूअसली फेसबुक एल्गोरिदम जो है चेंज हो रहा है। तो अगर एल्गोरिदम चेंज हो रहा है तो हमें एज ए फेसबुक क्रिएटर हमारे स्ट्रेटेजी को चेंज करना पड़ेगा। जो आज से एक साल पहले काम करता था वो स्ट्रेटेजी आज के डेट पे काम नहीं करेगा। जो छः महीने पहले काम करता था वो आज काम नहीं करेगा, क्योंकि फेसबुक का एल्गोरिदम चेंज हो रहा है। तो हमें एज ए क्रिएटर बहुत ज़्यादा सीखना है और उसके ऊपर टेस्टिंग करना है, तब जाके हमारा पेज जो है वो ग्रो होगा। जो एंगेजमेंट और रीच कम हुआ है वो फिर से पटरी पे आएगा, फिर से बढ़ना शुरू होगा और पेज का जो डाउन टाइम गया है वो ग्राफ फिर से इंक्लाइंड होगा, मतलब ऊपर की तरफ जाना शुरू होगा। तो वो कैसे होगा ये जानना एज ए क्रिएटर बहुत ज़रूरी है। तो आज का ये वीडियो सारे क्रिएटर लोगों के लिए डेडिकेटेड वीडियो मैं बना रहा हूँ, ताकि आप लोगों को थोड़ा चीज़ें जो है वो समझा पाओ, ताकि आगे जाके आप लोग इन सारे चीज़ों के ऊपर टेस्टिंग करो और अपना पेज को 100% ग्रो करो। अब बाकी का जो चीज़ है वो मैं यहाँ पे बोल के नहीं बताऊंगा, प्रैक्टिकली लैपटॉप पे लेके जाके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो पे एंड तक ज़रूर बने रहना। एग्जाम्पल दोस्तों, ये आप लोगों का पेज है, सबसे पहले आपको आपके पेज पे आना है जिसका रीच कम हुआ है, और उसके बाद दोस्तों आपको आना है क्रिएटर स्टूडियो के अंदर। तो फिलहाल मैं क्रिएटर स्टूडियो ओपन करके रखा हूँ, मैं आ गया मेरे क्रिएटर स्टूडियो के अंदर। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको जो करना है वो है इनसाइट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो इनसाइट, तो मैंने मेरे इनसाइट पे क्लिक किया। जैसे ही इनसाइट पे क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों आपको जो करना है वो है आपको समझना है आपका ऑडियंस जो भी पेज पे है फॉलोअर्स, वो फॉलोअर्स को क्या पसंद है, आपका कंटेंट कहाँ पे ज़्यादा देखा जा रहा है, कौन सा एल्गोरिदम आपके कंटेंट पे ट्रिगर हुआ है और कौन सा एल्गोरिदम से आपको ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। ये चीज़ आपको समझने के लिए आपको परफॉर्मेंस को एक एक करके देखना है। तो मैं अब चला आया हूँ मेरे लॉयल्टी वाला पार्ट पे। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लॉयल्टी वाला पार्ट है। तो यहाँ पे आने के बाद आप लोग बहुत सारे ऐसे मैट्रिक्स आप लोगों के सामने आएगा, ठीक है। तो अब इस वीडियो पे हम लोग लॉयल्टी वाला पार्ट पे कुछ भी नहीं करेंगे, जैसे है वैसे रहने दो। हो सकता है आपके केस पे अलग हो, मेरे केस पे अलग हो, मगर हमें जो ढूंढ के निकालना है वो है रिटेंशन पे। तो ये जो रिटेंशन ऑप्शन है ये वाला 2020 में आपके पेज के ऑर्गेनिक बूस्ट को बढ़ाने के लिए, मतलब आपके पेज के रीच को बढ़ाने के लिए, फॉलोअर को बढ़ाने के लिए, ग्रो को बढ़ाने के लिए, ग्रोथ जो है आपका वो 2x करने के लिए ये रिटेंशन वाला पार्ट बहुत बहुत वाइटल है। आज जो भी समझाऊंगा ये बहुत ज्यादा टेस्टिंग एंड वेल मतलब इंप्लीमेंट करने के बाद मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, तो अच्छे से समझ लेना। रिटेंशन पे आने के बाद यहां पे आपको फेसबुक का तीन एल्गोरिदम शो होगा। यहाँ पे एल्गोरिदम इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये तीन जो मैट्रिक्स है, ये तीनों मैट्रिक्स तीन तीन एल्गोरिदम को ट्रिगर करते हैं, जो फेसबुक आपको बताएगा नहीं, एक्सक्लूसिवली diptanushil चैनल पे मिलता है। पहला मैट्रिक्स है रिकमेंडेशन, दूसरा मैट्रिक्स है फॉलोअर्स और तीसरा मैट्रिक्स है शेयर। ये तीन चीज रहेगा। और किसी किसी का चैनल पे, किसी किसी के चैनल पे, पेज पे, मतलब जो भी चैनल आप फेसबुक पे ग्रो करने के लिए यूज हो रहा है उस चैनल का, ये मैट्रिक्स को ही अगर हम लोग चैनल कहे तो जो भी चैनल आपके पेज को ग्रो करने के लिए हेल्प कर रहा है वो हमें पता चलता है रिटेंशन पे आने के बाद। यहां पे आने के बाद दोस्तों यहां पे अभी देख सकते हो, अगर से फॉर एग्जांपल ये आपका पेज है तो इस पेज का जो ग्रोथ है अभी ये पूरा डिपेंड कर रहा है रिकमेंडेशन मैट्रिक्स के ऊपर, रिकमेंडेशन चैनल के ऊपर। तो ये रिकमेंडेशन मैट्रिक्स जो है इस पे फेसबुक का एल्गोरिदम ट्रिगर हो रहा है और यही कारण है इस पेज के ग्रोथ का।
फॉलोअर से कम हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्केल, इस स्केल पे अगर इतना 88% ट्रिगर हो रहा है सिर्फ और सिर्फ रिकमेंडेशन से, फॉलोअर्स से ट्रिगर हो रहा है केवल 11%, जो कि रिकमेंडेशन मैट्रिक्स से बहुत कम है। और शेयर वाला तो मतलब 0.1% मतलब है ही नहीं। तो इस पर्टिकुलर एग्जांपल के लिए आपका पेज पे सबसे ज्यादा मैट्रिक्स जो ट्रिगर कर रहा है फेसबुक का एल्गोरिदम वो है रिकमेंडेशन। हो सकता है आपके पेज के केस पे अलग हो, शेयर वाला एल्गोरिदम, शेयर वाला मैट्रिक्स के वजह से ज्यादा एल्गोरिदम ट्रिगर हो रहा है, ये हो सकता है आपके पेज के केस पे। अगर ये शेयर वाला ज्यादा ट्रिगर हो रहा है तो वो सबसे ऊपर चला जाएगा। किसी किसी का हो सकता है फॉलोअर वाला मैट्रिक्स के वजह से एल्गोरिदम ट्रिगर हो रहा है, तो उस केस पे फॉलोअर वाला जो मैट्रिक्स है वो ऊपर चला जाएगा, तो सबसे टॉप पे रहेगा। तो आपको जो सिंपली से अंडरस्टैंड करना है, मतलब समझना है, वो है रिटेंशन पे आने के बाद आपको देखना है कि आपका कौन सा मैट्रिक्स सबसे ज्यादा ट्रिगर हो रहा है। जो भी ज्यादा ट्रिगर हो रहा है इसका मतलब फेसबुक का एल्गोरिदम उस वाला मैट्रिक्स को ज्यादा ट्रिगर कर रहा है, जिससे आपके पेज का रीच बढ़ेगा, एंगेजमेंट बढ़ेगा, ग्रोथ बढ़ेगा, वीडियोस पे व्यू आएगा, लोग स्पेंड करेगा, रिएक्शन आएगा। तो आपको यहां से आपको पता चलता है। तो मैं यही बता रहा हूं कि एक एक जन का केस पे एक एक तरह का होगा। मेरे केस पे रिकमेंडेशन है अभी फिलहाल इस पेज के एग्जांपल पे, तो हम रिकमेंडेशन को ही चूज करेंगे। अब हमें जो खबर लगाना है, हमें जो पता लगाना है एज ए क्रिएटर, वो है कि रिकमेंडेशन पे कौन सा वीडियोस हमारा जा रहा है, कौन सा मतलब मैट्रिक्स ये जो ट्रिगर हुआ है एल्गोरिदम वो कौन से वीडियो के ऊपर हुआ है। ऐसा नहीं कि हमारे पेज के सारे कंटेंट के ऊपर ही रिकमेंडेशन ट्रिगर हुआ है, ऐसा होता तो यहां पे 100% होता। 88% इसलिए है कुछ कुछ कंटेंट पे रिकमेंडेशन ट्रिगर नहीं हुआ है। तो कौन सा कंटेंट पे पेज का ट्रिगर हुआ है ये हमको अभी पता लगाना है। अगर आपके केस पे मान लो फॉलोअर से ज्यादा आता है ट्रिगर तो फॉलोअर ऊपर रहेगा, तो आपको पता लगाना है कौन सा वीडियो से फॉलोअर ज्यादा आ रहा है, कौन सा वीडियो को फॉलोअर ज्यादा मतलब ट्रिगर कर रहा है। तो ये आपको समझना एज ए क्रिएटर बहुत जरूरी है। अब इसको समझने के लिए ये कौन सा मैट्रिक्स ज्यादा ट्रिगर हुआ है, कौन सा पर्टिकुलर वीडियोस पे, वो समझने के लिए आपको ड्रैग करके नीचे आना है, एकदम नीचे चले आओ, ठीक है। यहां पे आने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, एक है रिकमेंडेशन, एक है शेयर, एक है फॉलोअर। रिकमेंडेशन पे क्लिक करूंगा तो हमें पता चलेगा कि रिकमेंडेशन मैट्रिक्स हमारे कौन सा कौन सा वीडियो पे ट्रिगर हुआ है, और इसी के ऊपर हमारा इस पर्टिकुलर जो पेज है, इस पेज का ग्रोथ रेट टिका हुआ है, खड़ा हुआ है। तो आप जैसे ही समझ लोगे कौन सा वीडियो पे रिकमेंडेशन एल्गोरिदम ट्रिगर हुआ है फेसबुक का, वो अगर आप लोग समझ गए तो आपका गेम चेंजिंग हो सकता है। तो यहां पे आप देख सकते हो रिकमेंडेशन वाला वीडियो अभी सारे आ गया है। इन इन वीडियो के ऊपर फेसबुक का रिकमेंडेशन एल्गोरिदम जो है वो ट्रिगर हुआ है, इसीलिए ये वीडियो फेसबुक अपने से प्रमोट कर रहा है। ये रिकमेंडेशन वाला एल्गोरिदम का मतलब यही होता है कि फेसबुक लोगों के आई बॉल पे लेके जा रहा है। ये जो जा रहा है वो शेयर या फॉलोअर के वजह से नहीं हो रहा है, नए नए लोगों को रिकमेंड कर रहे हैं फेसबुक। तो यहां से आपको पता चलेगा। और इनमें से सबसे ऊपर जो वीडियो रहेगा वो मतलब लोगों तक सबसे ज्यादा ट्रिगर कर रहा है फेसबुक का रिकमेंडेशन मैट्रिक्स को। कौन? फेसबुक का एल्गोरिदम। तो ये वीडियो का क्या टॉपिक है ये हमें देखना है। जैसे मेरे केस पे फेसबुक से पैसे कैसे कमाए, ये वाला वीडियो पे फेसबुक का एल्गोरिदम ज्यादा ट्रिगर कर रहा है, रिकमेंड कर रहा है। इस वीडियो पे मेरा सबसे ज्यादा रिकमेंडेशन जा रहा है। तो ऐसे करके आप 10 वीडियो ले लो, यहाँ पे काफी वीडियो रहेगा रिकमेंडेशन वाले, उस पे से आपको पहले ऊपर का जो टॉप 10 वीडियो रहेगा वो ही लेना है, वो ही समझना है। अगर आपके केस पे मान लो कि शेयर वाला ज्यादा ट्रिगर हो रहा है तो आपको शेयर वाला पे क्लिक करके शेयर कौन सा कौन सा वीडियो हो रहा है वो देखना है उस केस पे। आप देख सकते हो शेयर पे आता हूं तो ये वाला नीचे चला जाता है और ये ऊपर में आ रहा है, मतलब शेयर वाला केस पे। तो अगर आपका जो मैट्रिक्स है सबसे ज्यादा वो कौन सा ट्रिगर हो रहा है वो तो आपको यहां से पता चलेगा ऊपर। जैसे मेरे केस पे रिकमेंडेशन है, हो सकता है आपके केस पे फॉलोअर हो या फिर, अ, शेयर हो, तो उसको आपको देखना है और फिर नीचे आके आपको वही एल्गोरिदम मतलब जो ट्रिगर मिला है आपके, आ, कोई भी मैट्रिक्स को, तो उस मैट्रिक्स को देखना है। तो मेरे केस पे रिकमेंडेशन है तो मैं सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन करूंगा रिकमेंडेशन के ऊपर और यहां से टॉप 10 वीडियोस को चूज कर लूंगा ऊपर से लेके नीचे तक। और अब जो आपको करना है ये अगर टेस्ट करोगे तो ही आपको रिजल्ट मिलेगा। अब आपको इस टॉपिक से मिलता जुलता वीडियो अपने पेज पे फिर से अपलोड करना है, फ्रेश वीडियो बना के। अब यहाँ पे फेसबुक से पैसे कैसे कमाए ये तो मैंने बता दिया। अब मैं बताऊंगा फेसबुक से पैसे कैसे कमाए 2020 में। फिर मैं बताऊंगा फेसबुक से पैसे कमाने का डिफरेंट वे। फिर मैं बताऊंगा फेसबुक से किस किस तरीके से पैसा कमाया जाता है। ये सारे अलग अलग यूनिक वीडियो बनेगा, मगर टॉपिक वही रहेगा, फेसबुक से कैसे पैसा कमाएं। यही खेल है दोस्तों। अगर मैं वो 5 वीडियो और बनाऊंगा इसी टॉपिक पे तो मेरा जो फेसबुक का अभी एल्गोरिदम ट्रिगर हो रहा है मेरे रिकमेंडेशन वाले वीडियो पे, वो और भी ज्यादा होगा मेरे नए वीडियोस पे।
जो कि मैं मिलता जुलता टॉपिक पे बनाऊंगा जो वीडियो रिकमेंड हो रहा है। तो इससे आपका जो अभी बहुत सारे जनों का ऐसा होता है कि अचानक से पेज पे रीच कम हो गया है या फिर पहले के जैसा रीच नहीं है, हो सकता है आप जो वीडियो बना रहे हो वो बना रहे हो जो लोग शेयर ज्यादा करते हैं, शेयर वाला, मगर आपका पेज पे अभी जो एल्गोरिदम का बूस्ट मिला हुआ है वो मिला हुआ है रिकमेंडेशन का। तो इस केस पे अगर शेयर वाला जो ऑडियंस है जिसके वजह से पहले आपको बहुत ज़्यादा रीच मिला था, वो कंटेंट अभी आप क्रिएट कर रहे हो मगर आप रिकमेंडेशन कंटेंट पे कंसंट्रेट नहीं कर रहे हो, इसका मतलब आपका जो पेज है उस पे ग्रोथ होने का चांसेस बहुत कम हो जाता है, क्योंकि एल्गोरिदम का ट्रिगर चेंज हो चुका है। तो ये आपको समझना और इसको समझ के अपने पेज पे चीजों को इंप्लीमेंट करना बहुत बहुत वाइटल है 2020 में अगर आपको ग्रो होना है। तो इन सारे चीजों को डीपली थोड़ा सा आपको टाइम स्पेंड करके समझना पड़ेगा और इन सारे चीजों के ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। तो मैंने जो अभी ट्रैफिक सोर्स आपको समझाया है रिटेंशन के अंदर, ये आपको देखना है पहले आपके पेज पे कौन सा एल्गोरिदम ट्रिगर हुआ है, फिर उस एल्गोरिदम के हवाले से कौन सा रिकमेंडेशन या शेयर या फॉलोअर में आ रहा है वीडियोस, उन वीडियोस पे आपको टॉप कौन सा कौन सा है, उस टॉपिक पे आपको कंटेंट क्रिएट करते रहना है facebook page पे। उसी तरह का टाइटल, उसी तरीके का डिस्क्रिप्शन, उसी तरीके का हैशटैग भी यूज करना है और हैशटैग का जो चेंजेस आया है वो भी इंप्लीमेंट करना है। वो भी करोगे तो मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा और उसी के साथ कंटेंट को ऐसे आपको सर्च करके निकालना है। अब दोस्तों मैं रिकमेंडेशन पे देख लिया मेरे पेज का, अगर मुझे एंगेजमेंट बढ़ाना है, रिकमेंडेशन पे और भी वीडियोस को लेके जाना है आने वाले, तो मुझे इन सारे टॉपिक से रिलेटेड वीडियो ही बनाना पड़ेगा, तभी फेसबुक का जो एल्गोरिदम है मेरे रिकमेंडेशन वाला मैट्रिक्स को और भी ज्यादा ट्रिगर करेगा। तो इससे मेरा चैनल का या मेरा पेज का जो ग्रोथ है वो दो गुना बढ़ जाएगा। तो ये आपको इंप्लीमेंट करना है, टेस्ट करना है, तभी जाके आपको फायदा मिलेगा लॉन्ग टर्म में। आशा करता हूं आज के इस एनालिसिस से आप लोगों को कुछ नया सीखने के लिए मिला है। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो पे ज़रूर कमेंट करके बताना ऐसे वीडियो आगे चल के आपको और भी चाहिए या नहीं। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पे नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना, ताकि ऐसे वीडियो आने वाले टाइम पे सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आज के इस वीडियो पे इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम कर दोस्तों। बाय।